नमस्कार दोस्तों, मैं Kissabaaz walla इस बार लेकर आया हूँ भगवान और भक्त के कई रोचक और दिलचस्प किस्से। दोस्तों, अगर हमारी कहानी आपको पसंद आए तो इसे लाइक, Subscribe और शेयर जरूर करें। तो आइए बिना देर किए शुरू करते हैं हम आज की कहानी।
कहानी का शीर्षक है Sant Gyaneshwar. संत ज्ञानेश्वर का जन्म महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले में हुआ था। इनके पिता का नाम विठ्ठल पंत एवं माता का नाम रुक्मिणी बाई था। इनके पिता ने जवानी में ही गृहस्थ जीवन का परित्याग कर संन्यास ग्रहण कर लिया था, परंतु गुरु के आदेश से उन्हें फिर से गृहस्थ जीवन शुरू करना पड़ा। इस घटना को समाज ने मान्यता नहीं दी। वे कोई भी प्रायश्चित करने के लिए तैयार थे, पर शास्त्रकारों ने बताया कि उनके लिए देह त्यागने के अलावा और कोई प्रायश्चित नहीं है और उनके पुत्र भी जनेऊ धारण नहीं कर सकते। इस पर विठ्ठल पंत ने प्रयाग में त्रिवेणी में जाकर अपनी पत्नी के साथ संगम में डूबकर प्राण दे दिए। बच्चे अनाथ हो गए। लोगों ने उन्हें गांव में अपने घर में भी नहीं रहने दिया। अब उनके सामने भीख मांगकर पेट पालने के अतिरिक्त कोई चारा नहीं रह गया। बहुत छोटी आयु में ज्ञानेश्वर जी को जाति से बहिष्कृत हो जाने पर कई प्रकार के संकटों का सामना करना पड़ा। उनके पास रहने को ठीक से झोपड़ी भी नहीं थी। सन्यासी के बच्चे कहकर सारे संसार ने उनका तिरस्कार किया। लोगों ने उन्हें हर प्रकार के कष्ट दिए। इन्होंने पूरे महाराष्ट्र का भ्रमण कर लोगों को ज्ञान भक्ति से परिचित कराया तथा समता और समभाव का उपदेश भी दिया। इस तेजस्वी बालक ज्ञानेश्वर ने केवल पंद्रह वर्ष की उम्र में ही गीता पर मराठी में ज्ञानेश्वरी नामक भाष्य की रचना करके लोगों को अचरज में डाल दिया और मात्र 21 वर्ष की आयु में ही यह महान संत इस नश्वर संसार को परित्याग कर समाधिस्थ हो गए। धन्यवाद।